दोस्तो इस वीडियो में मैं जो तरीका बताने जा रहा हूँ उतना आपने कर दिया तो गैरेंटी के साथ बताता हूँ कि कोई भी और रतिया लड़की खुद आपको पठाएगी और इन तरीकों को जानने के लिए आपको वीडियो आखरी तक देखना है तो चलिए शुरू करते हैं पहला तरीका है लड़की को उस काम में सपोर्ट करो जिस काम में बाकी लोग सपोर्ट नहीं बखरते जैसे कि लड़की पढ़ना चाहती है या कुछ जॉब करना चाहती है या उसके कुछ सपने होते है जिसे वो पुरा करना चाहती है लेकिन बाखी लोग उस लड़की को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं ऐसे समय पर आप उस लड़की को उसके सपने पूरे करने में सपोर्ट कीजिए दोस्तों ये एक एफेक्टिव और पाउरमोल तरीका है लड़की के दिल में अपनी जगा बनाने की आपके सपोर्ट से लड़की ने अपना एक भी सपना या एक भी काम पूरा कर लिया जिसे करने में उसे किसी ने सपोर्ट नहीं किया था तो वो जिन्दे की बार आपकी गुलाम बन कर रहेगी आपको अपने हातों से जाने नहीं देगी और आप जो चाहो उस लड़की से या उस औरत से हासिल कर सकते हो दूसरा तरीका है बिजी रहना जब कोई लड़की हमें ये पूछती है कि क्या कर रहे हो तब हमारा यही जवाब होता है कि कुछ नहीं हमारे इसी जवाब से हम अपना इंप्रेशन लड़की के सामने डाउन कर लेते हैं दोस्तों आप कुछ करो या ना करो लड़की के सामने अपने आपको हमेशा बीजी बताओ आप ऐसा शो करो कि आप कोई बिजनेस कर रहे हो या जॉब पर हो या किसी के साथ काम के सिलसले में मीटिंग कर रहे हो क्योंकि जब आप लड़की को ये बताते हो कि मैं फ्री बैटा हूँ, कुछ नहीं कर रहा हूँ तो लड़की यही सोचती है कि आप नल्ले हो और एक निठले नल्ले के साथ कोई लड़की अपना फ्यूचर क्या बनाएगी आपके इसी जवाब से ही लड़की कतराना शुरू कर देती है और आपसे दूर रहना शुरू कर देती है दोस्तों ये सब को मालूम है कि लाइफ में अगर इंकम का कोई सोर्स नहीं है तो लाइफ बिलकुल ही बत से बत्तर हो जाती है और जिसकी लाइफ पहले से बत्तर कंडिशन में है ऐसे लड़कों के साथ कौन सी लड़की रहना पसंद करेगी इसलिए लड़की के सामने ये जताओ कि आप हमेशा बीजी रहते हो तीसरा तरीका है मदद करना या आइसान करना दोस्तों आउरतों या लड़कीों के दिल के जितने का सबसे आसान और सबसे जल्दी असर करने वाला तरीका है उनके मदद करना या किसी तरह से उन पर आइसान करना क्योंकि आउरते अपना आइसान किसी ना किसी तरीके से चुकाती जरूर है आउरतों की मदद करने से आप उनके आसपास होते हो वक्त बेवक्त उनके मदद करने से आउरते या लड़किया आपको हमेशा अपने दिमाग में रखती है और जो इंसान जरुरत पे काम आए ऐसे इंसान को आउरत या लड़किया अपने से दूर होने नहीं देती लेकिन आपको भी इस बात का ध्यान रखना होगा कि ज्यादा मदद करने के चक्कर में आप कही उसके नौकर ना बन जाओ आपको उसके छोटे-छोटे काम में मदद नहीं करनी है ऐसे काम में मदद करनी है जो कि वो खुद नहीं कर सकती या जिसे काम को करने के लिए कोई और दिल्चस्पी नहीं ले रहा हो कभी-कभी जरुरत परने पर पैसों से मदद कर दीजिए या ऐसा कोई काम जो वो बिना किसी के सहारे करना पाए ऐसे कामों में मदद कर दीजिए दोस्तो इन तरीकों को अगर आपने सही वक्त पर इस्तमाल किया तो कोई भी अवरतिया लर्की खुद आपको पटाने के लिए तड़प रही होगी और आपको पाने के लिए वो कुछ भी कर सकती है